हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो गाइज ऑफकोर्स आज जो ओपन हुआ है एक रुपये पचपन पैसे पर हुआ है। एंड लो की बात करें तो यही इसका लो है। हाई की बात करें एक रुपये साठ पैसे इसका आज का ही है। तो गाइज ऑफ कोर्स काफी जबरदस्त अनाउंसमेंट भी की गई है। एंड वॉल्यूम की बात करें वो भी देखेंगे, एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है वो भी चेक करेंगे। तो गाइज पूरा डिस्कशन करने से पहले गाइज बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो आज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें ऑफकोर्स जो कि एक रुपये साठ पैसे पर टोटली, टोटली एनएसई पे लॉक है। अगर बावन वीक हाई की बात करें चार रुपये पाँच पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें तो पैंतालीस पैसे इसका बावन वीक लो है। अगर मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि काफी ऊपर का शेयर हुआ करता था करीब करीब सौ रुपए के आसपास का, और अभी एट प्रेजेंट आपको सिर्फ और सिर्फ ऑफकोर्स जो कि मॉर्निंग में काफी, अ, फ्लक्चुएशन देखने को मिला था, बीएसई हो या फिर एनएसई हो, बट अभी दोनों जगह पे टोटली लॉक हो चुका है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफी सारी चीजें बेटर नजर आ रही है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें ऑफकोर्स वॉल्यूम जो कि करीब करीब साढ़े पांच करोड़ क्वांटिटी वॉल्यूम ट्रेड हुआ, इट मींस ह्यूज वॉल्यूम जो कि ट्रेड हुआ है एनएसई पे। एंड बीएसई की बात करें तो बीएसई पर भी करीब करीब जो कि पौने तीन करोड़ वॉल्यूम ट्रेड हुआ, इट मींस कि यहां पर दबा के बाइंग की जा रही है बिना किसी को इवन, अ, यहां पर जो कि इवन एक जबरदस्त यहां पर जो कि बाइंग की जा रही है, बल्क में क्वांटिटी उठाई जा रही है, लाखों में करोड़ों में क्वांटिटी उठाई जा रही है एकदम से। आज मॉर्निंग की बात करें ऑफकोर्स जो कि मॉर्निंग से मैं इसको देख रहा हूं, इवन एक करोड़ क्वांटिटी सेलिंग क्वांटिटी लगी हुई थी एनएसई पे। इमीडिएटली अगले पांच, पांच दस सेकंड में एकदम से पूरी साफ हो गई। इट मींस कि बल्क क्वांटिटी यहां पर उठाई गई है। एंड ऑफ कोर्स गाइज अगर बात करें इसके स्वॉट एनालिसिस की तो चार स्ट्रेंथ है, पांच वीकनेस है, तीन अपॉर्चुनिटीज है, जीरो थ्रेट इसमें नजर आ रहा है। इट मींस कि कोई थ्रेट इसमें मौजूद नहीं है। अगर बात करें दो दिन की लगातार यहां पर बाइंग की जा रही है, एक बेहतरीन बाइंग की जा रही है। कल भी अपर सर्किट पे लॉक हुआ था और आज भी जो कि अपर सर्किट पे लॉक हो चुका है। एंड अगर बात करें इसके जो कि इसके सेंटिमेंट की तो 88% बाय का, 0% सेल एंड 12% होल्ड करने का सेंटिमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें इसके financial condition, of course guys यहां पर एक चीज आपको नोटिस करने को मिलेगी कि रेवेन्यू को मेंटेन किया गया है करीब करीब साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास। इवन तो 345 करोड़ सितंबर 2020 में, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वार्टर में 348 करोड़, 371 करोड़, 361 करोड़, तीन करोड़, इट मींस कि साढ़े तीन सौ करोड़ को मेंटेन किया गया है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो ऑफकोर्स गाइस कंपनी लॉस में है, बट यहाँ पर धीरे धीरे इसकी भी रिकवरी हो रही है। यहाँ पर अगर बात, बात करें मार्च 2021 में तो छह सौ बयासी करोड़ का लॉस था, जो कि अभी धीरे धीरे घट करके 207 करोड़ बच चुका है। एंड अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर में भी सेम सिचुएशन है जो कि नेट प्रॉफिट की है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो यहाँ पर जो प्रमोटर होल्डिंग है वो पॉइंट जो कि 3.33% है। नो डाउट कि प्रमोटर अपना स्टेक धीरे धीरे डिक्रीज कर रहा है। यहाँ पर हर दो क्वार्टर में आप नोटिस करेंगे कि दो क्वार्टर के बाद होल्डिंग जो कि डिक्रीज हो जाती है प्रमोटर की। यहाँ पर सितंबर 2020, दिसंबर 2020 में जो कि होल्डिंग बिल्कुल स्टेबल थी, उसके बाद जो कि दो क्वार्टर के बाद 3.36% हो गई, फिर दो क्वार्टर में ऑफकोर्स जो कि स्टेबल रही, उसके बाद यहाँ पर स्टेबल है, इवन यहाँ पर भी डाउनफॉल देखने को मिला है। एंड हो सकता है जो अभी जो करंट क्वार्टर है इसमें भी सेम यहाँ पर होल्डिंग रहे। एंड उसके बाद इवन अगर बात करें प्रोमो जो प्लेज की तो 100% प्लेज है। तो गाइज यहाँ पर प्रमोटर का ऑफकोर्स यहाँ पर कोई इवन यहाँ पर role, role even at present दिखाई नहीं दे रहा। जो मेन रोल है वो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का है। सो गाइज यहाँ पर पौने साठ परसेंट डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की होल्डिंग मौजूद है। इट मीन्स कि डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स ने बड़ी जबरदस्त यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की हुई है। एंड अगर बात करें एफआईआई की तो एफआईआई की होल्डिंग जो कि 1.9% एफआईआई की होल्डिंग भी मौजूद है। इट मीन्स कि बड़े इन्वेस्टर ऑलरेडी अपनी पकड़ बनाए हुए हैं शेयर में। एंड इसके अलावा अगर बात करें पब्लिक होल्डिंग की तो 35.05% पब्लिक होल्डिंग है। एंड अगर बात करें अदर्स की तो 0.01% के साथ अदर्स की भी एंट्री मौजूद है। एफआईआई की बात कर लेते हैं तो एफआईआई की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है 0.05% के साथ सितंबर क्वार्टर में। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई की होल्डिंग में डाउनफॉल देखने को मिला है नो डाउट सितंबर क्वार्टर में। पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक होल्डिंग में अपसाइड देख, देखने को मिला है सितंबर क्वार्टर में। अदर्स की बात करें तो अदर्स की एंट्री जो कि तीन क्वार्टर से बिल्कुल स्टेबल है, कोई उसमें चेंजेस नहीं है। And F I I of course जो कि अपसाइड देखने को मिला है। म्यूचुअल फंड की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग अभी कुछ भी नहीं है। एंड अगर बात करें इसकी एट प्रेजेंट जो कि न्यूज की, ऑफ कोर्स काफी जबरदस्त न्यूज आई है। वो न्यूज क्या है कि गाइस यहाँ पर जो कि 5G का ट्रायल स्टार्ट हो चुका है, जो कि एयरटेल द्वारा कल ही अनाउंसमेंट की गई थी कि नोकिया के साथ पार्टनरशिप करके 5G का ट्रायल स्टार्ट करेंगे। तो गाइस ऑफ कोर्स 700 मेगाहर्ट्ज बैंड के साथ ऑफ कोर्स जो कि 5G trial जो कि स्टार्ट करेंगे, एक बेहतरीन न्यूज है। एंड अगर बात करें जीटीएल इंफ्रा की तो ऑफ कोर्स एक टावर मेकिंग कंपनी है जो कि काफी अच्छा खासा काम कर रही है टेलीकॉम में। एंड एक बेहतरीन इवन इसके कस्टमर की बात करें तो इसके ऑफ कोर्स इसके वेबसाइट पर आप देखेंगे तो बड़े-बड़े कस्टमर जो जितने भी टेलीकॉम इंडस्ट्री के जो दिग्गज कस्टमर है लाइक एयरटेल या फिर वोडाफोन आइडिया या फिर जियो, टाटा, सारे इसके कस्टमर हैं। तो एक बेहतरीन गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास है, एक ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको मिल सकता है जीटीएल इंफ्रा में, जिस तरीके के जो अभी टेलीकॉम का जो अभी ज़माना है उसको देखते हुए, क्योंकि टावर ऑफ कोर्स जैसे ही 5G launch होगा टावर की काफ़ी रिक्वायरमेंट मार्केट में होगी एंड हर कोई यहाँ पर जो कि फोकस होगा जो जीटीएल का वो काफ़ी बड़ा फोकस होगा। एंड ऑफ कोर्स गाइज जो ऑब्जेक्टिव है वो भी काफ़ी बड़ा है, जो ऑब्जेक्ट है इसका वो भी काफ़ी इवन अच्छा खासा जो कि रेवेन्यू भी अच्छा खासा मेंटेन होगा, प्लस प्रॉफिट में ऑफ कोर्स जो कि इतने बड़े-बड़े ऑर्डर, इतनी बड़े-बड़े दिग्गज कस्टमर से इनको ऑर्डर मिलेंगे तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी मिलेगा। तो गाइज ऑफ कोर्स आप इस प्राइस में मत छोड़िए, इस प्राइस में आप ले सकते हैं, एक अच्छा खासा बेहतरीन प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं जीटीएल इंफ्रा से, एक ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको मिल सकता है। So thanks lot for watching the video, so please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.